Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar786 में। आज की इस tarot card reading में हम देखने की कोशिश करेंगे आज शाम आपके पार्टनर किससे और क्या बातें कर रहे थे आपके बारे में, उनकी करंट फीलिंग्स क्या थी आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर। जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप उस पार्टनर को विजुअलाइज करते रहें जिसको भी सोचकर आप इस रीडिंग को देख रहे हैं, यानी कि जिसके लिए इस रीडिंग को देख रहे हैं उसके लिए पॉजिटिव बने रहें और उसे विजुअलाइज करते रहें। ओके व्यूअर्स, यहाँ हमने कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं आपके लिए और बॉटम में जो हमारे पास कार्ड आया है वो आया है फाइव ऑफ पेंटिकल्स एंड इन कार्ड्स को क्लैरिफाई भी कर लेते हैं, उसके बाद रीडिंग स्टार्ट करते हैं। ओके व्यूअर्स, ये रीडिंग जनरल, कलेक्टिव और timeless है और सभी zodiac signs के लिए है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल, फीमेल, मैरिड, अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। ओके, यहाँ पर फोर ऑफ कप्स के कार्ड को क्लैरिफाई किया है सेवन ऑफ वैंड्स ने एंड द फूल के कार्ड को क्लैरिफाई किया है टू ऑफ सोर्ड्स ने, द हर्मिट को क्लैरिफाई किया है नाइट ऑफ पेंटिकल्स ने, द डेविल को क्लैरिफाई किया है किंग ऑफ वैंड्स ने and bottom of the deck five of pentacles को क्लैरिफाई किया है व्हील ऑफ फॉर्च्यून ने। ओके व्यूअर्स, और यहाँ पर सारे ही zodiac signs अवेलेबल हैं, तो ये रीडिंग सभी zodiac signs के लिए तो है ही और यहाँ पर सारे साइंस भी अवेलेबल हैं। करते हैं रीडिंग स्टार्ट। तो यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है कि आज शाम जो आपके पर्सन हैं वो अपने किसी क्लोज फ्रेंड से आपके बारे में बातें कर रहे हैं कि इनके करियर में इनको काफ़ी लॉस हुआ है, रिलेशनशिप में इसने आपको खो दिया है और अब जो इस पर्सन की इस वक्त की कंडीशन है ना बहुत ही ज़्यादा दयनीय है, यानी कि बहुत ही उदास, परेशान और ये इस कंडीशन में ख़ुद को पा रहे हैं जहाँ से इनको ऐसा लग रहा है कि इन्होंने अपनी लाइफ में बहुत गलत डिसीज़न ले लिए हैं और इन्होंने खुद ही अपनी ना जो लक है ना उसको भी ख़राब किया है और इस पर्सन ने कुछ ऐसे जो डिसीज़न लिए हैं वो नादानी में आकर लिए हैं। इस पर्सन को अंदाज़ा भी नहीं था कि इनके जो डिसीज़न ये ले रहे हैं वो इनके लिए इतनी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देंगे। इनके करियर में इनको लॉस हुआ है और इस रिलेशनशिप में भी इनको काफ़ी लॉस हो चुका है। इस पर्सन को आपके साथ जब रिलेशनशिप में ये पर्सन था तो इसको ऐसा लगा था कि आप कभी भी ना इस पर्सन को छोड़कर नहीं जाएंगे, ये आपको फॉर ग्रांटेड लेते थे और इनको ऐसा लगता था कि ये जो आपका इनका रिलेशनशिप है ये कार्मिक रिलेशनशिप है। तो इस पर्सन को ऐसा ही लगता था कि ये किसी कार्मिक के साथ डील कर रहे हैं, यानी कि आपको ये अपना कार्मिक पार्टनर मान रहे थे, जिस वजह से इस पर्सन ने ना आपकी कभी वैल्यू नहीं की, आपको कभी भी वो सपोर्ट इस पर्सन से नहीं मिला, वो प्यार इस पर्सन से नहीं मिला जो ये पर्सन आपको दे भी सकते थे। इस पर्सन को भी पता था कि ये गलत कर रहे हैं इस रिलेशनशिप में, बट ये पर्सन चाहता था कि आप खुद ही इसकी ज़िंदगी से दूर हो जाएं, आप खुद ही इसकी ज़िंदगी से चले जाएं, क्योंकि ये पर्सन चाहता था अपने करियर में बहुत कुछ हासिल करना। इस पर्सन के सपने बहुत बड़े-बड़े थे, जिसके रहते इस पर्सन ने एक ऐसा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया जिससे इनको काफ़ी नुकसान हुआ है। अब ये पर्सन काफ़ी इमोशनल हो रहा है सोच सोच कर ख़ुद के लिए गए डिसीजंस पर कि इसने इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे कर ली या अपने जीवन में इसने ऐसे डिसीज़न कैसे ले लिए। ये पर्सन तो ख़ुद को काफ़ी ऐसा स्मार्ट समझता था, अपने डिसीजंस पे इस पर्सन को फ़ख्र रहता था कि ये जो भी डिसीज़न लेते हैं सही लेते हैं, सोच समझ कर लेते हैं और इस पर्सन की लाइफ भी काफ़ी अच्छी खासी चलती आ रही थी। बट अचानक से ही सडनली इस पर्सन के जीवन में ऐसा इसको महसूस होने लगा है कि जैसे कि आप इसका लक थे और आपके लक से ही इस पर्सन को ये जो अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही थी मिल रही थी, आपके होने से ही इस पर्सन की ज़िंदगी में रौनकें थीं, मोहब्बतें थीं, प्यार था, सब कुछ था इस पर्सन के जीवन में। बट इस पर्सन ने आपकी वैल्यू नहीं की और इसके बारे में ही आज शाम ये अपने फ्रेंड से बातें कर रहे हैं कि इनकी लाइफ में पछतावों के सिवा कुछ बचा नहीं है और जो कुछ अभी है इस पर्सन को वो नज़र भी नहीं आ रहा है। तो इसके बारे में ये पर्सन बातें कर रहा है अपने फ्रेंड से कि अब क्या करे ये पर्सन, अपने जीवन में किस तरफ आगे बढ़े, अपने करियर पर ही फोकस करे या फिर ये पर्सन एक नई शुरुआत करे आपके साथ में। तो यहाँ पर काफ़ी कन्फ्यूज़न है इस पर्सन के दिल में, दिमाग में, क्योंकि ये पर्सन ना जो कुछ भी कर चुका है पास्ट में इसको काफ़ी रिग्रेट है इस बात का और इसको इस चीज़ का भी रिग्रेट है क्योंकि इसने आपके लिए डिसीज़न नहीं लिया, आपके लिए कोई एक्शन नहीं लिया, यानी ये डिसाइड ही नहीं कर पाए कि आपको अपने जीवन में रखना है नहीं रखना है। आप इसकी ज़िंदगी से मूव ऑन कर गए, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बल्कि ये तो खुश हो गए थे कि आप इनकी लाइफ से चले गए। और अब इस पर्सन को इस बात का एहसास हो रहा है कि इनका लक इनसे रूठ चुका है। अब ये किस्मत बदलने का इंतज़ार कर रहे हैं कि इनकी किस्मत बदले और ये अपने जीवन में कुछ पॉजिटिव हो सकें, कुछ पॉजिटिव चेंजेस ला सकें और जो इनके करियर में प्रॉब्लम्स हैं उनसे निकल सकें और एक नया करियर स्टार्ट कर सकें, एक नया रिलेशनशिप स्टार्ट करें, भले ही ये आपके साथ में करें या फिर किसी और के साथ में करें। इस वक्त ये पर्सन इस पोजीशन में तो नहीं है कि ये आपके लिए कोई ऐसा ठोस फैसला ले सके कि आपको कमिटमेंट देना ही है, तो यहाँ पर ऐसा तो नज़र नहीं आ रहा है। बट हाँ, ये पर्सन अपनी प्रॉब्लम से निकलने की कोशिश कर रहा है और वक्त बदलने का इंतज़ार कर रहा है और यही सारी चीज़ें ये अपने फ्रेंड से डिस्कस कर रहे हैं और इनके फ्रेंड से भी इनको यही गाइडेंस मिल रही है कि थोड़ा स्पेस लो और थोड़ा अपने आप को कूल करने की कोशिश करो, अपने माइंड को शांत करो और शांत मन के साथ पॉजिटिव रहकर ही कोई भी अपने लिए फ़ैसला लो कि अब जीवन में क्या करना है। ओके व्यूअर्स, तो इनके फ्रेंड से इनको यही सलाह मिल रही है और आज शाम ये अपने फ्रेंड से आपके बारे में यही सारी बातें कर रहे हैं, अपनी लाइफ के बारे में बातें कर रहे हैं। ओके, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.